सब्सक्राइब करो फैक्ट फंड न्यूस चैनल ने अने यूट्यूब उपर बैल आइकन दबावी समाचारों ने तमाम अपडेट मिड़ो ये भारत वरश के लिए बहुत ही आनंद का दिन आज नसुस हो रहा है न्याय परिपाटी से जो निर्णय होना चाहिए वो निर्णय आज प्राप्त हुआ है बरतमान समय में तो देखा ये जा रहा था कि न्याय को भी स्वतंत्र नहीं रहने दिया जाता लेकिन बहुत ही सुप्रीम कोर्ट के लिए एक कुशी का विशय है कि न्याय पति न्याय अधिश बहुत ही संतुलित न्याय को दे करके और भारत के एक आदर्ष नमूना समझाया है जैसे भगवान राम आयोध्या का विजय करकर के आये थे जब आयोध्या में और उस समय जैसे दीप मालिका हुई थी ऐसी दीप मालिका का ये दिन है जिसमें किशी के साथ अन्याय नहीं लेकिन वास्तेविक रूप में जो स्थिती थी वो उन्होंने प्रगट की है कि जो आर्केलोजी की खुदाई में भी जो प्राप्त हुआ है जो अईतिहासे के तथ्यों से जो प्राप्त हुआ है उस चीज को समझ करके उस चीज को लेकर के उन्होंने निर्णे दिया है ये निर्णय वास्तों में बहुत सवहर्द बढ़ाने वाला है लेकिन मुझे आशेरी जब होता है जब इस निर्णय के पीछे भी जब बहुत कुछ चर्चाएं अलग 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 चलती रहती हैं तो ये चर्चाएं तो मैं मानता हूँ ऐसा तो ये लोगों के दिमाग को प्रहमित भी कर सकती हैं इसलिए ऐसी चर्चाएं नहों तो वो भारत के लिए बहुत उत्तम पक्षर हैगा बेकार के उत्तेजित करने के शब्दों को उपयोग करके बहुत कुछ कहा जाता है बहुत कुछ समझे बगएर के अलग-अलग ख्षेतर के नेताओं की वाणियों में भी निकलता रहता है ये वास्ता में मैं तो दुर्भा के मानता हूँ कि जो भारत के लिए आनिकारक पत्त थे है तो उस चीज को वो बढ़ाना चाहते है वास्ता में तो हम बहुत आनंदित हैं कि भगवान राम का जो गवरव भारत में होना चाहिए वो गवरव आज़ पराप्त हुआ है और मंदिर के निर्मान के बाद बहुत कुछ ये एक मुखित तीर सथ हम के रूप में विक्षित होगा और यहाँ जाना भी हो सकता है सब लोगों का बहुत ही सुंदर जगे है सर्यू का किनारा है मैं ये मानता हूँ जब भी अयोध्याज में जाना हो तो भगवान के राम के दर्षन अवश्च ही लोग करें और भगवान के राम के दर्षन उनके आत्मा और आत्मा को आनद देने वाले होगे भारती धर्म की एक विशेष्टा रही है कि ये सब को मिलाकर चलते हैं चणातन धर्म का मतलब है कि वो सब के साथ रह करके और उत्म पक्ष को ग्रहन करके चलते हैं और ये ग्रहन हुआ है और सही रूप में ग्रहन हुआ है ये बहाँ मसल्मानों का भी बहुत सहयोग रहा है और जिस तरह से सवभाद बना है यही सवहाद भगवान रखें, ऐसा मैं भगवान की चरड़ों में निवेदन करता हूं.